नमस्ते, मैं SOMMA PATHAK, आप सबकी वेल विशर। आज मैं जो एंजल नंबर बताने वाली हूँ, ये लोगों को हर घर में लगभग हमेशा ही इस प्रॉब्लम का सामना सभी को करना पड़ता है, मुझे भी करना पड़ता है कभी-कभी। अगर आप Angel Numbers यूज़ करना नहीं जानते हैं तो मेरे वीडियोस प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं कि Angel Numbers कैसे यूज़ किया जाता है। वैसे मैं हर एक वीडियो में बताने की कोशिश करती हूँ ताकि आप लोग जो नए व्यूअर्स हो, आप लोगों को आसानी से समझ में आए। और अगर आपको समझ में ना आए तो आप मुझे मैसेज कीजिएगा या कमेंट में बताइएगा, तो मैं आपको लिंक ज़रूर दे दूँगी ताकि आप लोगों को एंजल नंबर यूज़ करने का जो प्रोसेस होता है वो अच्छे से डिटेल्स में पता चले। तो आज जिस Angel Numbers के बारे में बताने वाली हूँ, ये बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है, लगभग हर घर में हर व्यक्ति को ही होता रहता है। तो इससे हम छुटकारा पाने के लिए दवाइयाँ तो लेते हैं, तो वो Angel Numbers किस प्रॉब्लम के लिए है? gas और acidity. हम सभी बहुत खाना पीना पसंद करते हैं, अलग-अलग डिशेस तैयार करते हैं, खाते हैं। कोई भी ओकेशन को सेलिब्रेट करने के लिए भी हम अच्छा खाना खाना पसंद करते हैं, दूसरों को अच्छा खाना बना के खिलाना पसंद करते हैं। तो ऑब्वियसली हम जब रिच खाना खाते हैं तो ऑटोमेटिकली हमें डाइजेस्टिव प्रॉब्लम हो सकता है। तो अगर आपको डाइजेस्टिव प्रॉब्लम हो रहा है, आपको acidity हो रही है और gas का प्रॉब्लम हो रहा है, तो ये Angel Numbers आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, ये मैं गारंटी दे सकती हूँ। क्योंकि और एक और बात बताऊंगी कि gas और acidity मैक्सिमम या मोस्टली एक साथ ही होता है, तो इसीलिए दोनों Angel Numbers मैं एक साथ बताने वाली हूँ, ताकि दोनों का कॉम्बिनेशन जब आप यूज़ करेंगे तो आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। कभी-कभी होता है कि हमें gas से प्रॉब्लम हो रहा है या acidity से प्रॉब्लम हो रहा है, ये हमें समझ नहीं आता है। अंदर सप्रेस्ड वे में भी gas या acidity होती है तो हमें समझ में नहीं आता है। कभी-कभी gas और acidity की वजह से सर में दर्द भी होता है। जिनको माइग्रेन की प्रॉब्लम है उनको भी इस gas acidity की वजह से उनका पेन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो और ज़्यादा लंबा ना करके बताती हूँ आप लोगों को gas और acidity का एंजल नंबर। gas का एंजल नंबर है 44351।
44351 और acidity के लिए 5485674, 5485674। अब इसे कैसे यूज़ करना है मैं एक बार बता दूं आप लोगों को। देखिए, मैंने जैसे यहाँ पर लिखा है, आप लोगों को दिखेगा। आपको अपने लेफ्ट हैंड में या लेफ्ट बॉडी पार्ट में कहीं भी आप लिख सकते हैं। अगर आपको डिस्प्ले नहीं करना है, अगर मतलब यहाँ आपने लिखा तो कोई अगर आपको पूछ रहा है, आपको प्रॉब्लम हो रही है, तो फिर आप हिडन जगह पे लिख सकते हैं। मेन थिंग है आपके लेफ्ट बॉडी पार्ट पे आपको लिखना ज़रूरी है। और दूसरी बात है, जैसे स्पेस दिया हुआ है वैसे स्पेस देके ही आपको लिखना ज़रूरी है। मेन थिंग आपको चैंटिंग, अगर आप gas acidity से अभी इसी वक्त अगर आपको gas acidity का प्रॉब्लम हो रहा है, एक बार मेरे ऊपर विश्वास करके अभी चैंट करके देखिए। 3 मिनट्स घड़ी देख के चैंट कीजिए। वैसे तो 45 टाइम्स करके दिन में 3 या 4 बार चैंटिंग करने से या आपके ज़रूरत के हिसाब से आप चैंटिंग करें तो इसका फ़ायदा मिलता है। साथ ही साथ आपको वाटर बॉटल में, मतलब जिस पानी के बॉटल से आप पानी पी रहे हैं उसमें आप मार्कर पेन से, ब्लू मार्कर पेन से इन दोनों Angel Numbers को लिख दीजिए। और 5 मिनट बाद से वो पानी जब एक्टिवेट हो जाएगा फिर आप उस पानी को थोड़ी देर बाद बाद 10 मिनट 15 मिनट बाद बाद पीना स्टार्ट कीजिए और फिर देखिए आपको धीरे धीरे रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा। उसके बाद अगर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो फिर आप ज़रूर दवाई ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर हल्का फुल्का है तो फिर इसी एंजल नंबर को चैंटिंग करने के बाद और आप जब पानी पियेंगे एंजल नंबर वाला तो ऑटोमेटिकली आपको रिलीफ ज़रूर मिलेगा। तो सपोज़ आपको gas की प्रॉब्लम हो रही है तो फिर आप कैसे चैंट करेंगे? 44351, 44351, 44351, ऐसे आपको चैंटिंग करना है। और acidity का जो एंजल नंबर है वो कैसे चैंटिंग करेंगे? 5485674, 5485674, 5485674, ऐसे आप कंटिन्यू कीजिए मिनिमम 3 मिनट्स। और ये चैंटिंग जब आप कर रहे हैं तब आप अपना काम करते करते भी आप चैंटिंग कर सकते हैं। इंटेंशन सेट कर लीजिए कि मुझे gas और acidity की प्रॉब्लम है, इसीलिए मैं ये चैंट कर रही हूँ या कर रहा हूँ। और फिर आप चैंटिंग करते रहिए, गलत मत चैंट कीजिएगा, एक बार अच्छे से देख लीजिए। जब आप फ्लुएंटली बिना देखे चैंट कर पा रहे हैं तभी आप फ्लुएंटली चैंट कीजिए और अपना काम भी साथ साथ कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है।
और कहा जाता है कि Angel Numbers, स्विच वर्ड्स आप जितना विश्वास करेंगे उतना ही आपको अच्छा फल देगा, आपको अच्छे से रिलीफ देगा। ये सच है। पर मैं तो कहती हूँ आप angel number अगर विश्वास किए बिना भी यूज़ करते हैं तो आपको फिर भी रिलीफ मिलेगा। और गारंटी दे सकती हूँ आप अगर सही तरह से कंटिन्यूअसली चैंटिंग करें और पानी पिए तो आपका प्रॉब्लम तो सॉल्व होगा ही। आप विश्वास करने में विश्वास करना ज़रूर, आपको विश्वास करना ही पड़ेगा। तो और भी अगर ऐसे Angel Numbers के बारे में आप लोग जानना चाहते हैं, किसी पर्टिकुलर प्रॉब्लम के लिए आप कौन सा एंजल नंबर जानना चाहते हैं, आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मेरे व्हाट्सएप में मैसेज कर सकते हैं। मैं बिज़ी तो रहती हूँ पर मैं कोशिश करती हूँ सबका रिप्लाई देने का, तो ज़रूर आप लोगों को हेल्प करने की कोशिश करूँगी। My level best. आज यहीं तक, नमस्ते।